चलो सब्जेक्ट कितने हैं अपने? चार, है ना। यहाँ देखो आपको देखने को मिलेंगे फंडामेंटल पहला सब्जेक्ट, दूसरा सब्जेक्ट पीसी पैकेज, और तीसरा सब्जेक्ट है, देखो ऑप्शनल भी होता है। अगर आप माई एसक्यूएल पढ़ना चाहते हैं तो ये भी पढ़ सकते हैं, अगर आप MS Access पढ़ना चाहते हैं तो ये पढ़ सकते हैं। ये थोड़ा सा आपके लिए कठिन हो जाता है, ठीक है। तो इसके लिए क्या होता है, ये जो है जो नीचे वाला MS Access है, ये माउस के आधार पर हम आसानी से काम कर सकते हैं। है वो भी डेटाबेस और ये भी डेटाबेस, दोनों ही डेटाबेस है, ठीक है। पर किसी को माई एसक्यूएल ये ऑनलाइन के लिए काम आता है। जैसे आज की डेट में आप जितनी भी वेबसाइट या जो भी चीज़ें देख रहे हो वो कहाँ कहाँ किसमें बन रही है, माई एसक्यूएल में। अब है क्या डेटाबेस? डेटाबेस का मतलब होता है जो भी हम काम करते हैं वो सेव होता है। जैसे मान लो आपने कोई फॉर्म भरे ऑनलाइन, भरते हो, वो फॉर्म की जो जानकारी है वो कहाँ सेव हुई है, डेटाबेस में। वो डेटाबेस का प्रकार ही क्या कहलाता है, माई एसक्यूएल या MS Access. तो हम क्या पढ़ेंगे, MS Access. ऐसे ही यहाँ भी ऑप्शनल है, या तो आप मल्टीमीडिया पढ़ सकते हैं या तो विजुअल बेसिक प्रोग्रामिंग पढ़ सकते हो। तो ये थोड़ी सी टफ हो जाती है प्रोग्रामिंग, और ये क्या हो जाता है थोड़ा सा सरल। तो इसलिए हम क्या पढ़ेंगे, ये वाला। आपको पढ़ना तो ये भी पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलो अभी क्या पढ़ेंगे अपन, database using MS Access. इसका सिलेबस देख लेते हैं। देखो नीचे ये फाइल मैंने शेयर किया था, एक बार और शेयर कर दूंगा ग्रुप में। तो यहाँ आपको पूरा डिटेल सिलेबस मिलता है, ठीक है। माई एसक्यूएल का भी है और यहीं पे मिलता है MS Access का। तो देखो पहली यूनिट में डेटाबेस क्या होता है, रिलेशनल डेटाबेस, उसके प्रकार है, की वगैरह, ये सारी चीज़ें दी हुई है यहाँ पे, है ना। दूसरे से है कंप्लीट रूप से प्रैक्टिकल, जिसमें देखो टेबल बनाना, मतलब MS Access में काम करना। तो पहली यूनिट में आपको अभी मैं नहीं पढ़ाऊंगा, इसके लिए आप दो तीन वीडियो देख लेना, तो उसमें आपको बेसिक जानकारी मिल जाएगी और बाद में हम उसको कवर भी कर लेंगे। कहाँ से मिलेगा आपको वीडियो, मैंने बताया था प्लेलिस्ट है आपकी पूरी कंप्लीट, कहाँ पे, ये देखो प्लेलिस्ट में फर्स्ट सेमेस्टर की पूरी फाइल कहाँ मिलेगी आप, पूरी वीडियो कहाँ मिलेंगे, ये वाले में, है ना, P G D C D C A first semester में। इसमें जाओगे तो देखो तीसरा सब्जेक्ट कहाँ है, यहाँ बताओ जरा, कहाँ है तीसरा subject, database using MS Access. तो इसमें आपको थ्योरी पार्ट जहाँ तक है, आधा पौन घंटे एक घंटे का, वो देख लेना। उसके बाद से आपका क्या शुरू होगा, प्रैक्टिकल, ठीक है। चलो हम शुरू करते हैं क्या, MS Access. यहाँ जैसे ही हम स्टार्ट में गए तो हर एक सॉफ्टवेयर जैसे इसको भी स्टार्ट करना होता है, इसके लिए क्या लिखेंगे बताओ जरा, एक्सेस लिखेंगे। क्या लिखेंगे, एक्सेस। जैसे हमने एक्सेस लिखे देखो ऑटोमेटिक आ गया, वर्जन भी आ जाता है, नहीं आया कोई दिक्कत नहीं। यहाँ हमने क्लिक करे, ये 2019 है इसलिए यहाँ वर्जन नहीं आया, ठीक है। हर एक चीज़ में आपको ब्लैंक नजर आता होगा, तो यहाँ भी तो ब्लैंक ही दिख रहा है। हमारे सॉफ्टवेयर का नाम है MS Access, Microsoft Access, उसका काम है डेटाबेस बनाना, लिखा भी है ब्लैंक डेटाबेस लिखा है।
जैसे एम एस वर्ड ओपन करते थे ब्लैंक डॉक्यूमेंट, क्या काम था? डॉक्यूमेंट बनाने का, ठीक है। एम एस एक्सेल का नाम आता था ब्लैंक वर्कबुक, आता था, क्या काम था उसका? वर्कबुक बनाने का। प्रेजेंटेशन जब बनाते थे ब्लैंक प्रेजेंटेशन, क्या काम था उसका? प्रेजेंटेशन बनाना। इसका काम क्या है? डेटाबेस बनाना। डेटाबेस क्या होता है? सूचनाओं का कलेक्शन। अब सूचनाएं कलेक्ट करके रख दो ऐसा थोड़ी होता है, व्यवस्थित रूप से रखना होता है। जैसे मान लो आपको घर में बोला जाए सामान रख दो और दूसरा बोला जाए सामान फेंक दो, दोनों में क्या अंतर बताओ? रखने का मतलब क्या है? सिस्टमेटिक जमाना, और फेंकने का मतलब लाए अंदर फेंकते गए, ठीक है। तो फेंकना मतलब क्या है? व्यवस्थित थोड़ी है, उसको डेटाबेस बोलेंगे क्या? नहीं। डेटाबेस किसको बोलेंगे? जो सिस्टमेटिक रखा हुआ है, यानी कि जो भी हमारी इंफॉर्मेशन है कहीं स्टोर है सिस्टमेटिक में, सिस्टमेटिक रूप से, तो उसे क्या बोलेंगे? डेटाबेस। तो ऐसे MS Access हमारा डेटाबेस है। तो ऐसे हम इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक जैसे करेंगे देखो छोटा सा डायलॉग बॉक्स आया। इस प्रकार की जितनी भी विंडो है मैंने बताया डायलॉग बॉक्स कहलाती है। क्या कहलाती है? Dialog box. यहाँ आ रहा पहले से ही डाटाबेस का नाम, फाइल का नाम मतलब डाटाबेस का नाम। तो यहाँ दे देते हैं हम माई डीबी, डीबी मतलब डेटाबेस, कुछ भी दे सकते हैं आप, ठीक है। बस हम दे देते हैं, अगर हम ऐसे जैसे दे सकते हैं प्रैक्टिस दे दे दिए, मतलब जैसे हम क्या कर रहे हैं अभी प्रैक्टिस ही कर रहे हैं ना, प्रैक्टिस डीबी, डीबी मतलब डेटाबेस। अभी कहाँ सेव हो रहा है? नीचे लोकेशन दी है, देखो ध्यान से, कहीं ना कहीं सेव करोगे कि नहीं। तो ऐसे कहाँ सेव हो रहा है वो? सी यूजर्स और जो भी फोल्डर बने उसके अंदर। पर कंडीशन है कि हम चेंज भी करना पड़ता है, जैसे कभी कभी रहता है ना कि भाई हमको यहाँ नहीं करना सेव, जैसे सी ड्राइव में तो वैसे करना ही नहीं चाहिए। क्यों? जैसे मोबाइल में हम कोई भी चीज़ स्टोर करते हैं तो मेमोरी कार्ड में सेव करते हैं, ना कि इंटरनल स्टोरेज में। हालांकि आज की डेट में मेमोरी कार्ड की वैल्यूज खत्म हो गई। क्यों? एक सौ अट्ठाईस जी बी दे रहा है तो आप मेमोरी कार्ड डालोगे क्या अलग से? नहीं। फिर भी जरूरत पड़ने पर हम एक्सटर्नल में रखते हैं, क्योंकि मोबाइल अगर हैंग हुआ है या फिर डिलीट हो गया पूरा तो पूरा डाटा गया, होता है कि नहीं होता? तो यहाँ पे सी ड्राइव आपकी इंटरनल मेमोरी टाइप काम करती है। अगर आपका डाटा मतलब सी ड्राइव क्रैश हुई तो क्या हो गया, पूरा डाटाबेस चला जाएगा, पूरा जो भी डाटा रखा सब चला जाएगा। तो उसी से बचाने के लिए हम कहाँ जाएंगे, इस बटन पर, ब्राउज बोलते हैं उसे, ब्राउज में जाएंगे, फिर से डायलॉग बॉक्स आया। तो हम यहाँ देखो आपको साइड में कंप्यूटर दिख रहा है, दिस पीसी, इसी में देखो कुछ ड्राइव दिखती होगी, दिख रही है देखो नीचे C drive, E drive, F drive. तो सी ड्राइव तो होगी इंटरनल, हमारी हो गई ये वाली चीज़ें ई ड्राइव और एफ ड्राइव, ये चीज़ें हमारी स्थिर रहती है। तो हम ई में जाएंगे और ई में हमारा कोई डेटाबेस बना पहले बना है, पर हमारे डेटाबेस का नाम अलग है। अब ये डेटाबेस का प्रकार देना होता है, प्रकार समझते हैं ना, जैसे एम एस वर्ड में वर्ड डॉक्यूमेंट दे देते हैं, एक्सेल में एक्सेल की वर्कबुक दे देते हैं, पावर पॉइंट में पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन दे देते हैं। ऐसे ही यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस 2007 से लेकर 2016 तक इतने वर्जन के बीच में काम करेगा। जैसे बता देते हैं ना कि भाई नई जनरेशन का है कि पुराने जनरेशन का, बताते हैं ना, तो अपन ने बता दिए 7 से लेकर 16, उसके नीचे के वर्जन में इसका उपयोग नहीं होगा और न ही 16 के बाद में इसका उपयोग होगा। बड़े में तो हो सकता है पर नीचे से नहीं होगा। अगर हम चाहें तो इसको देखो 2003 तक भी रख सकते हैं, बदलना है तो बदल भी सकते हैं, ठीक है, कभी जरूरत पड़ी, पर अभी रहने दे, वैसे ऐसे रहने देते। और क्या कर देंगे, ओके।
Okay.
जैसे ओके करोगे देखो साथ में डॉट लगा के कुछ जुड़ गया है, जुड़ा है, ये क्या है बताएगा कोई?
Yes sir.
डॉट वाला एक्सटेंशन है, क्या है?
Extension.
जैसे एक ही नाम के दो चार बच्चे हैं स्टूडेंट, तो कैसे पहचान होती है? सरनेम से होती है ना। ऐसे फाइल भी कैसे पहचानी जाती है? एक्सटेंशन से, मतलब वो कंप्यूटर का सरनेम है फाइल का, ठीक है, पर सरनेम बोलना मत। अब हमारी ड्राइव का मतलब जो डेटाबेस उसका लोकेशन देखो जरा क्या है, ई, ई में बाहर ही पड़ा है, ई स्लैश लगाया मतलब बाहर रूट डायरेक्टरी में। जैसे कोई पेड़ पे चढ़ते हैं आप तो जो मोटा वाला तना उसी पर लटके मान लो, तो क्या है सबसे किनारे पे कोई भी आपको फट से ढूंढ लेगा। पर आप सीधे चढ़कर दो चार डाली में अंदर घुस के कहीं छुप कर बैठ गए, तो रूट, रूट के अंदर फिर दूसरी रूट, ऐसे छुप कर बैठे, मतलब फोल्डर, फोल्डर के अंदर दूसरा फोल्डर, पर अभी गए कि कहीं आप मेन रूट पे ही लटके हैं, वो जो रहता है ना तना, तने पे लटके हैं, ठीक है। तो क्या करेंगे आप, क्रिएट। समझ में आ गई ये? जैसे क्रिएट करें देखो टाइटल बार दिख रहा है आपको, टाइटल बार में आपको प्रैक्टिस डीबी दिख रहा है, किसके अंतर्गत बन रही है, डेटाबेस है, और लोकेशन भी दिख रहा है कहाँ और किसके, देखो किस किस वर्जन में काम करेगा। MS Access एप्लीकेशन का नाम दिख रहा है, पूरी जानकारी टाइटल में दिख गई। जैसे हमारा चेहरा देख के सामने वाला पहचान लेता फलाना फलाना आ रहा है, अगर पूरा मास्क लगा ले या फिर पूरा कस ले तो क्या होगा, पहचानेंगे? चाल ढाल से बहुत कम लोग पहचानेंगे जो डेली साथ में रहते हैं, है ना। पर मेन टाइटल कौन सा हमारा, ये ऊपर का एरिया, ऐसे ही एप्लीकेशन के ऊपर के एरिया मतलब टाइटल बार, उसी से पहचान होगी, कोई भी एप्लीकेशन की पहचान इसी से होगी। अब हमको यहाँ पे टैब दिख रही, फाइल है, होम है, क्रिएट दिख रहा है, और हर एक टैब के अंदर कुछ ऑप्शन रहते हैं, ये भी दिख रहा है, है ना। इनको क्या बोलते हैं, रिबन। रिबन के अंदर ग्रुप रहते हैं, देखो ये कैटेगरी वाइज दिख रहा है, हर एक ग्रुप का नाम भी होगा कि नहीं होगा ना। देखो टेक्स्ट फॉर्मेटिंग है, फाइंड है, रिकॉर्ड, इसके अंदर ऑप्शन रहते हैं, इनको देखो कमांड्स बोलते हैं, ठीक है। तो हर एक में दिख रहा है अपने के, देखो दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है।
Yes sir.
इसको भी आपको बंद कर देना, राइट क्लिक कर इसको बंद कर दिए। अब इसमें चार चीजों पर काम होता है। MS Access जब हम पढ़ेंगे चार चीजें होती, कौन कौन सी देखो ध्यान से। टेबल दिख रहा है, दूसरा क्वेरीज दिख रही, तीसरा फॉर्म दिख रहा है, चौथा रिपोर्ट दिख रहा है।
Yes.
ये चार ही इनको बोलते हैं ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट का मतलब क्या होता है, देखो एक्सेस मेन एप्लीकेशन हो गया, उसके अंदर हम किस किस में काम कर रहे हैं, टेबल में, क्वेरीज में, फॉर्म में, रिपोर्ट में। इनमें से किसी का मतलब पता किसी को? रिपोर्ट का मतलब बता सकते? रिपोर्ट जानते हैं आप, कहीं तो सुने होंगे कि भाई जो जो आपने काम करे चलो रिपोर्ट दो, बोलते कि नहीं बोलते?
Yes sir.
तो मतलब जो भी आपने काम करे उसकी समरी देना पूरा, है ना, ब्यौरा, उसे क्या बोलेंगे, रिपोर्ट। फॉर्म सुने हैं कहीं, देखे होंगे फॉर्म भरे हो ना, फॉर्म भी अब भी भरे होंगे आपने एडमिशन करने आए तो, तो होगा ऑफलाइन, पर वही ऑनलाइन मिल जाए तो वो भी तो फॉर्म है।
Yes sir. Yes sir. Yes.
पर ले देखे दोनों का काम एक ही होगा कि नहीं, डाटा को कलेक्ट करना होता है, मतलब आपके डाटा को कलेक्ट किया जा रहा है तो क्या हो गया, फॉर्म। उसी प्रकार क्वेरीज का मतलब क्वेरी सुने कहीं, क्वेश्चन सुने कि नहीं?
यस।
क्या होता है क्वेश्चन?
प्रश्न।
हाँ, डाउट जो दिमाग में है वो पूछ रहा है। पूछ क्यों रहा है? उसको चाहिए ना हमको। जैसे मान लो आपको कोई चीज समझ में ना आता, पूछोगे, जो है उसी से रिलेटेड पूछोगे कि नहीं है भलते पूछ लोगे कुछ भी है, जो है उससे रिलेटेड पूछोगे, समझ गए? तो इसका मतलब होता है क्वेश्चन करना।
Yes sir.
क्वेरीज का मतलब क्या होता है?
Question
क्वेश्चन करना। क्वेश्चन किस पे होगा? जो है, और रहता कहाँ है? टेबल में।
table.
टेबल में जानकारी रहती है। फाइनली अगर बोले तो मेन एलिमेंट क्या है? टेबल।
Table.
टेबल से ही तीन काम करेंगे। टेबल रहेगा तो ही क्वेश्चन पूछेंगे, टेबल रहेगा तो ही डाटा सेव होगा, किसके थ्रू? फॉर्म के थ्रू। टेबल रहेगा तो ही डाटा रिपोर्ट बनकर आएगा, समझ गए?
Yes.
तो मेन ऑब्जेक्ट क्या हो गया आपका?
Table.
टेबल। तो टेबल बनाएंगे पहले, और टेबल क्या होता है वो चीज़ आपको पता है। चलो एक बार यहाँ दिखा देता हूँ मैं। MS Word सबको पता है, ठीक है। MS Word में टेबल बनाना जिनने नहीं सीखा बाद में सीख लेंगे। और देखो ये टेबल दिख रहा है आपको, दिख रहा है? यहाँ हम लिख देंगे क्या? सीरियल नंबर, यहाँ लिख देते नेम, और यहाँ लिख देते हैं हम एड्रेस। लिखे आप सीरियल नंबर में सीरियल नंबर से रिलेटेड जानकारी आएगी, नेम में नेम से रिलेटेड, कि यहाँ पे वन टू थ्री डाल दूंगा मैं, ये गलत है, इनवैलिड है ना।
गलत है।
तो ऐसे ही यहाँ पे हमको इनवैलिड ये चीज़ है, तो इसके लिए हमको ध्यान रखना पड़ता है कि एड्रेस में किस प्रकार की वैल्यू आएगी वो ध्यान रखना पड़ता है, नेम में किस प्रकार की आएगी, सीरियल नंबर में ये। और अगर हम साइड में और कॉलम ले लेते हैं, जैसे मान लो इंसर्ट, यहाँ पे नहीं आ रहा है, चलो यहाँ पे हम जो है एक और कॉलम इंसर्ट कर लेते हैं राइट साइड में, और इसका नाम कर देते हैं हम फीस। अब फीस में मान लो मैं ऐसे छिंदवाड़ा लिख देता हूँ तो क्या अच्छा है कि वो गलत है? तो हमको यहाँ क्या करना पड़ेगा, हम यहाँ से बारह हज़ार, बीस हज़ार, एक लाख ऐसी ही चीज़ें इनपुट करेंगे। तो ये इसकी कैटेगरी हो गई, इस फीस की कैटेगरी हो गई न्यूमेरिक आएगा, इस एड्रेस की कैटेगरी हो गई कि ढेर सारी स्ट्रिंग आएगी। स्ट्रिंग का मतलब टेक्स्ट, अब ढेर सारे कम आएगा, वार्ड नंबर, कॉलोनी और दुनिया भर का नियर बिसाइड ढेर सारा भर देते कि नहीं, तो एक से मतलब बहुत सारी संख्या में आएगा ना, पर नेम में बहुत सारी संख्या नहीं रहती, नाम, मिडिल नेम, सर नेम, तीन चीज रहती, मतलब लगभग लगभग आप बोलो तो तीस पैंतीस कैरेक्टर, उससे ज़्यादा नहीं रहेगा। पर यहाँ पे हो सकते कि नहीं, तो ये भी कैटेगरी स्ट्रिंग है और ये भी कैटेगरी स्ट्रिंग है, पर साइज में डिफरेंस है, मतलब ये छोटा है और वो बड़ा है।
Yes sir.
यहाँ पे भी न्यूमेरिक है और यहाँ पे भी, पर न्यूमेरिक दोनों में अंतर है, है यहाँ कैलकुलेशन होगा कि एक दो तीन चार को जोड़ते ही अपन सीरियल नंबर को, पर फीस को कोई बोलेगा सारे स्टूडेंट का टोटल करके दिखाओ तो करना पड़ेगा, तो दोनों में अंतर है, समझ गए।
Numeric. Yes. है।
तो ये डाटा टाइप हो गए, फीस का प्रकार मतलब डाटा टाइप, नेम का प्रकार, एड्रेस का प्रकार मतलब डाटा टाइप। इसके अंदर जो भी इनपुट कर रहे हैं क्या है, डाटा है।
और ये ये क्या है, डाटा का एक प्रकार हुआ कि नहीं। जैसे यहाँ टाइप कर दो तो ये अलग प्रकार का हो गया कि नहीं। यहाँ टाइप कर दिया अपन ने, ये देखो कुछ भी टाइप कर दिए, ये भी अलग प्रकार का हो गया, मतलब स्ट्रिंग ही है परंतु साइज में कम ज़्यादा हो गया। यहाँ पे वन टाइप कर दिया, ग्यारह सौ एक टाइप कर दिए, ये भी ठीक है। तो इसको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो यहाँ हमको ध्यान रखना पड़ता है, देखो क्रिएट लिखा है, क्रिएट में ही सभी चीज़ें आ रही, मतलब जब भी हमको टेबल बनाना तो कहाँ जाओगे, क्रिएट में, क्यूरीज बनाना तो क्रिएट में, फॉर्म बनाना तो और रिपोर्ट बनाना तो क्रिएट में। उसके नीचे हर एक के कॉलम मतलब ग्रुप दिए, टेबल, क्यूरीज, फॉर्म, रिपोर्ट। तो आपको अभी किस में काम करना होगा, टेबल होना जरूरी कि नहीं, तभी आप बाकी में जाओगे, ठीक है। मान लो किसी ने कुछ चीज़ समझाया नहीं और आप क्यूरीज पूछे जा रहे हो, तो क्यूरीज कहाँ से पूछी जाती है, जो है। मान लो मैंने अभी MS Access पढ़ा दिया आपको, जो टॉपिक पढ़ा उसी से क्वेश्चन पूछोगे कि आगे जाके पूछ लोगे? हाँ, मतलब पहले वो चीज़ होना चाहिए। तो ऐसे ही टेबल होना चाहिए पहले, तभी आप क्या चलाओगे। तो पहले क्या बनाया अपन, टेबल। टेबल बनाने के लिए दो मेथड है, एक तो डायरेक्टली टेबल बन जाता है, ठीक है, और दूसरा बन जाता है आपका क्या, टेबल डिज़ाइन से। तो टेबल डिज़ाइन से हम बनाएंगे, वही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये तो रे, रेडीमेड है, ठीक है। क्लिक करें, देखो अभी हमारे सामने फील्ड आ गया और डेटा टाइप। फील्ड का मतलब हो गया, देखो ये जो लिखा है address, fees, name, serial number, ये क्या है, फील्ड। उसमें किस प्रकार की वैल्यू है वो डाटा टाइप हो गया। तो ऐसे ही हम कहाँ जाएंगे, देखो अभी हमने क्या टाइप कर लिया, जैसे मान लो सीरियल नंबर। एक और चीज ध्यान रखना है, डॉट लगा के ऐसे नहीं देना है, ये डॉट लगा गलत है वो। तो आप क्या लगाओगे, डायरेक्टली आप सीरियल नंबर ऐसे लिख सकते हो। अभी तो ऐसे लिखना, बाद में और समझाऊंगा मैं, ठीक है। स्पेस भी नहीं देना है, स्पेस भी गलत है, डॉट भी नहीं देना, स्पेस भी नहीं देना, कुछ नहीं देना। अब सीरियल नंबर में क्या आएगा बताओ मुझे, नंबर आएगा टेक्स्ट आएगा? नंबर आएगा। ये चीज हमको पता चल गई, डाटा टाइप दिख रहा है। अब ये जो है ये सारे डाटा टाइप है, दिख रहा है। तो बताओ मुझे यहाँ नंबर कहाँ है, ये देखो दिख रहा है, समझ में आया। उसके बाद हम लिख देते हैं स्टूडेंट नेम, तो एस नेम लिख दें समझने के लिए कि भाई एस नेम मतलब स्टूडेंट नेम। पूरा बड़ा बड़ा इसलिए नहीं लिखते क्योंकि ज़्यादा बड़े में थोड़ी दिक्कत हो जाती है सर्च करने में, ठीक है। अब ये क्या आएगा बताओ, बहुत बड़ा टेक्स्ट टाइप करते हैं कि छोटा टाइप करते हैं? छोटा मतलब मीडियम लेवल का, भाई रमेश कुमार शर्मा या फिर इस प्रकार का ही कुछ आ जाए तो ऐसे ही रहता ना, तो शॉर्ट टेक्स्ट में काम चल जाएगा। शॉर्ट टेक्स्ट मतलब पचास कैरेक्टर के लगभग लगभग है ना ये। उसके बाद अगर बोल दिया जाए कि एड्रेस लेना है तो एड्रेस में शॉर्ट टेक्स्ट से काम चलेगा क्या? तो इसके लिए देखो एक और दिया है, समझ गए, लॉन्ग टेक्स्ट या रिच टेक्स्ट। देखो रिच टेक्स्ट भी होगा यहीं कहीं पर, जरूरत नहीं है हमको लॉन्ग टेक्स्ट देना होता है। फिर आपको बोला जाता है अब ये हमने यहाँ चार लिए थे, क्या जरूरत पड़े ज़्यादा नहीं ले सकते?
फॉर्म भरवाते जब टोकना भर फील्ड रहती है, फील्ड मतलब समझ गए, कॉलम जिस पे डाटा फिल करते हैं, ठीक है। तो फीस भी रह सकती है, एडमिशन डेट रह सकती है, डेट ऑफ बर्थ रह सकती है, ठीक है, पिताजी का नाम, माताजी का नाम, ओबीसी कैटेगरी वगैरह जो भी लेना सब ले लिए, ठीक है। तो हम यहाँ नॉर्मल ले लेते क्या, फीस भी ले लेते हैं। फीस किस में आएगी, नंबर ही में आएगी। नंबर को हम कम ज़्यादा यहाँ से कर सकते हैं, दिख रहा है नीचे कैपेसिटी। देखो यहाँ सीरियल नंबर में भी देखो number, long integer, long integer मतलब बड़ी मात्रा में नंबर, ठीक है। और शॉर्ट इंटीजर भी आता, देखो इसी में जाओगे तो देखो ये ऑप्शन दिख रहा है, ये देखो यहाँ पे बाइट है, सिंगल है, डबल है। तो लॉन्ग इसलिए कर देते हैं क्योंकि आप अपनी मर्जी से, जैसे मोबाइल नंबर दस कैरेक्टर के ऊपर आता है, कैरेक्टर मतलब वही नंबर, अगर आपने शॉर्ट इंटीजर लिए हो तो नौ कैरेक्टर तक लेगा, तो इनवैलिड मोबाइल नंबर कहलाएगा कि नौ नंबर का कोई रहता है क्या? बारह का हो सकता है, प्लस नाइन वन जोड़ दे तो कितने हो जाएंगे बारह, पर मिनिमम कितने होने चाहिए, दस तो होने चाहिए। वन से शुरू हो चाहे जैसे भी, वन से शुरू होने वाले कंपनी के फर्जी कॉल होते हैं, है ना, स्पैम कॉल बोलते हैं जिसे, समझते हैं कि नहीं। Red true caller red colour दिखा देता अलग ही, ठीक है। कुछ कुछ जो है नई नई सिम लेते हैं जो भी, तो उसमें भी दिखा देता है, है ना। चलो फीस को हमने ले लिए। अब आपको बोला जाता है डेट ऑफ बर्थ, तो डीओबी मतलब समझते हैं date of birth. Date of birth को क्या लेंगे, short text, long text, number क्या लेंगे, किसमें आएगा वो?
Number
नंबर का मतलब स्पेशल सिंबल नहीं आता, जबकि डेट में स्लैश आता है, आता है ना, डैश आता है या स्लैश आता है, तो नंबर स्लैश थोड़ी लेगा। इसके लिए सेपरेट डाटा टाइप बन गया है जिसको बोलते हैं डेट टाइम। देखो कोई दिक्कत ही नहीं है, सब सेपरेट दिए हैं।
date time.
जब भी आपको कोई चीज़ की जरूरत पड़े तो यहाँ से ले सकते हैं। अच्छा, और क्या क्या फील्ड होती है बताओ जरा। मोबाइल नंबर भी लेते हैं तो मोबाइल नंबर के लिए हम नंबर ले सकते हैं डायरेक्टली। एक ही चीज़ की तीन तीन हो गए, हमारे सारे डाटा टाइप कवर होना चाहिए। और बताओ जरा, फीस ले ली अपन ने, डेट ऑफ एडमिशन के लिए अपन क्या ले लेते, डेट टाइम ले सकते हैं ना। उसके बाद देखो आपको और बहुत सारी चीज़ें, करेंसी ले सकते हैं आप। जैसे मान लो आप कोई व्यापार कर रहे हो और आपका इंडिया से अन्य देशों में भी व्यापार होता है, तो आप ले सकते हैं, डॉलर है दुनिया भर का, हालांकि इसमें रुपीस देता कि नहीं देता पता नहीं, ठीक है। करेंसी चेंज करते हैं ना अपन, मतलब यहाँ पे जो रहता है ना, जैसे आप मोबाइल रीसेट करते हैं तो वहाँ पूछता कौन सी कंट्री से रीजन वगैरह पूछता है कि नहीं, ऐसे कंप्यूटर में भी रीजन होता है, ठीक है। अगर आप इंडिया कर देते हो तो वहाँ डॉलर आ जाए, वो रुपीज़ आ जाएगा, ठीक है, आर वाला। और अगर नहीं करते तो डॉलर के अलावा कुछ नहीं देगा वो। उसके अलावा यस नो रहता है कि नहीं, जैसे मान लो एलिजिबल है नहीं है, ऐसा बोलते हैं कि नहीं, टिक मार्क लगाते हैं आप, ठीक है। तो उसके लिए आप यस नो ले सकते हैं। आपको पिक्चर लेना है, जैसे रिज्यूम वगैरह अटैच करना तो आपके लिए ओ एल ई ऑब्जेक्ट ले सकते हैं, अटैचमेंट ले सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे ऑप्शन हमारे काम के हैं। चलो अभी हम ले लेते हैं डेट एंड टाइम। तो यहाँ ये डेटा टाइप समझ में आए कि नहीं आपको, ठीक है। जितनी जरूरत है हम उपयोग कर ले रहे हैं और बाद में जरूरत पड़ने पे एक एक करके करते जाएंगे। तो देखो अभी देखो शॉर्ट टेक्स्ट मतलब छोटा टेक्स्ट किस में लेते हैं, ये कोर्स के नाम में ले सकते हैं, उसमें नेम में ले सकते हैं। लॉन्ग टेक्स्ट किस में लेते हैं, एड्रेस वगैरह में। नंबर पता चल गया।
इसी में लार्ज नंबर आता है, छोटा भाई बड़ा भाई, ठीक है। और आपका इतने में कंप्लीट नहीं हो रहा काम तो आप क्या कर लो, लार्ज नंबर कर लो। जैसे मोबाइल नंबर यहाँ सपोर्ट नहीं करेगा तो कहाँ चले जाओगे, लार्ज नंबर में, ठीक है।
Large
जैसे करोड़ों में अरबों में किसी को सैलरी देना है आठ दस, हालांकि मोबाइल नंबर से बड़ा शायद नहीं होगा, मोबाइल नंबर मतलब बहुत बड़ी चीज़ हो जाती है, ठीक है। चलो डेट एंड टाइम भी समझ गए, इसी का छोटा भाई और बड़ा भाई। करेंसी, ऑटो नंबर का मतलब होता है किसी नंबर, नंबर मतलब एक दो तीन चार, और ऑटो नंबर का मतलब एक दो तीन चार खुद ब खुद आएगा, तो ऑटोमेटिक नंबर। यस नो समझ गए। हाइपरलिंक, ईमेल आईडी, वेबसाइट का एड्रेस देना किसका उपयोग करेंगे, हाइपरलिंक का, ठीक है। ये पिक्चर के लिए होता फोटो वगैरह, या अटैचमेंट होता किसके लिए, डॉक्यूमेंट अटैच करना। एक होता है कैलकुलेट करने का, जरूरत नहीं पड़ती। लुकअप विजार्ड होता है, तो बनी बनाई चीजें, जैसे आप कहीं फॉर्म भरते होंगे तो कोर्स के सामने ऑटोमेटिक आ जाता होगा, D C A P G D C A जो भी, या सिटी के सामने ऑटोमेटिक आता होगा, छिंदवाड़ा से कहाँ से आता है, तो वो पहले से रहता है कि लाना पड़ता है, पहले से रहता है, सिर्फ क्लिक करो एरो और ऑटोमेटिक आ जाती है, आती कि नहीं आती, ठीक है। स्टेट भी ऑटोमेटिक आ जाता है, तो वो क्या है, लुकअप विजार्ड, पहले ही सही। इसको बनाना सीखेंगे, अभी आप इतना रखो। अब हमको सेव करना होता है, ये दिख रहा है टेबल वन, टेबल वन तो रेडीमेड नाम है, खुद ब खुद आया है, पर हमारे अनुसार है क्या, बनाना पड़ेगा।
yes
तो आपको राइट क्लिक करना, क्या करोगे, सेव।
same
सेव करने से पहले ध्यान दो, क्लास होती है, क्लास में एक कैप्टन होता है, होता है, आपने स्कूल में पढ़े होंगे तो टीचर सारी चीज़ मेंटेन नहीं करता, क्या बना लेता है, क्लास कैप्टन बना देते हैं। तो क्लास कैप्टन के अनुसार पूरे क्लास के बच्चे मेंटेन होते कि नहीं। ऐसे ही यहाँ पे मान लो ये सारे बच्चे हैं स्टूडेंट, इनका एक कैप्टन होना चाहिए, होना चाहिए। उस कैप्टन को बोलते हैं प्राइमरी की। क्या बोलते हैं? तो प्राइमरी की बनाने के लिए किसी भी फील्ड में, अच्छा कैप्टन किसको बनाएंगे, किसी को बना देंगे, जिसकी बात नहीं मान रहे उसको ही बना देंगे, नहीं, जो दबदबा जिसका ज्यादा रहता है, रहना चाहिए।
primary key
तो यहाँ बताओ मुझे किससे इंडिकेट होगा कि सारी चीजें मेंटेन हो जाए। सीरियल नंबर अगर यूनिक कर दें तो सारी फील्ड उसके अनुसार हो जाएगी। मान लो यहाँ पे नाम के अकॉर्डिंग कर देते हैं, रमेश कुमार, रमेश कुमार तीन हो गए। अब बताओ यूनिक होना चाहिए कि नहीं? यूनिक मतलब समझते कि नहीं, जिसके जैसा कोई ना हो।
yes sir
तो सीरियल नंबर वन टू थ्री डालेंगे, दूसरा व्यक्ति आएगा क्या? या फिर रोल नंबर के अकॉर्डिंग दूसरा आएगा क्या? नहीं। तो हमको किसको बनाना है, जो यूनिक है, और यूनिक की ही प्राइमरी की बनती है। क्या बनती है? प्राइमरी की। तो जिस भी फील्ड के ऊपर प्राइमरी की बनाना, राइट क्लिक करो, देखो क्या आ गया, समझ गए?
primary key
ये बना लोगे तभी आपको राइट क्लिक करके यहाँ पे सेव करना है। राइट क्लिक करेंगे तो ऑप्शन खुल जाते हैं, सेव, इसका नाम कर दो क्या, स्टूडेंट, समझ गए? और क्या कर दोगे, जैसे ओके करोगे ये फील्ड देखो यहाँ पे आ गया ऑब्जेक्ट वाले सेक्शन में आ गया, एक टेबल बन गया, क्या नाम से बन गया, स्टूडेंट।
student
अब इसको आपको करना है क्लोज, सेव तो कर दिए, क्लोज ऑल जो होता है आपका बहुत सारे खुले उसके लिए, तो अभी कर दो क्लोज, अब ये टेबल बन गया, टेबल बना है तो देखना भी तो पड़ेगा कैसा बना, करेंगे कि नहीं करेंगे। डबल क्लिक कर दो, देखो हमारा टेबल बनकर आ गया कि नहीं, यहाँ देख रहे हैं आप, देखो बना। नीचे आपको डाटा इनपुट करना है, ऐसे ही एक्सेस में जाओ जरा, यहाँ पे नीचे आपको डाटा आ रहा है कि नहीं, तो जहां जहां न्यूमेरिक लिए वहां जीरो आ गया, देखो आ गया। चलो डाटा इनपुट कैसे करेंगे, मान लो एक सौ एक सीरियल नंबर ले लिए, नाम ले लिए हमने यहाँ पर रमेश कुमार, जो भी एड्रेस में ले लो, जो भी लेना है, वार्ड नंबर लेना नहीं लेना वो आपके ऊपर अपन ने दे दिए हैं, ये नॉर्मल हमने छिंदवाड़ा लिख दिए। फीस में न्यूमेरिक आ गया, अपन ने ले लिए बारह हज़ार। डेट ऑफ बर्थ में देखो ऑटोमेटिक साइड में कैलेंडर आ गया होगा, तो डेट ऑफ बर्थ आप चेंज, अब देखो ऐसा क्लिक कर सकते हैं डायरेक्टली। अब दो हज़ार तेईस में पैदा नहीं हुआ तो इसको कर दो आप दो हज़ार दो, चेंज कर सकते हैं ना कीबोर्ड से, नहीं कर सकते है ना। पर यहाँ पे मोबाइल, अच्छा मोबाइल नंबर देते, जो भी देना है अपन दे देते हैं इस प्रकार से। ले लिया दस नंबर उनने, दस नंबर नहीं ले रहा है क्योंकि नॉर्मल नंबर लिए थे, तो दस नंबर लेने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, लार्ज नंबर। क्या करना पड़ेगा, लार्ज नंबर। अभी तो उसको एक कम कर दो, ठीक है, हमने गलती कर ली, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ जाओ, आप डेट ऑफ एडमिशन हम ऐसे ले सकते हैं, देखो है ना अभी की है, और यहाँ एक्स्ट्रा दे रहा हूँ कि क्लिक करो और ऐड कर लो फील्ड, पर हमारी फील्ड है कि अभी वहाँ नहीं है, तो कीबोर्ड में टैब की पता सबको, देखो टैब की, ये देखो ये टैब की कैप्स लॉक के ऊपर डबल एरो वाली, इसको दबाएंगे देखो नीचे वाली फील्ड में आ गया, आ गया। इसका मतलब फिर से आप सीरियल नंबर इनपुट करो, नेम जो भी है ऐसे इनपुट करते जाओ और ढेर सारे रिकॉर्ड आपके आते जाएंगे। तो मिनिमम आपको दस रिकॉर्ड इनपुट करना है और ऐसे फील्ड बनाना है, ठीक है। फील्ड बना के दस रिकॉर्ड इनपुट करना है और उसको ऐसे राइट क्लिक करके सेव करते जाना, ठीक है। चलो एक बार फिर से अपन स्टार्ट करना देखते हैं। टेबल बन, मतलब डेटाबेस बना लिए अपन ने, है ना। चलो फिर से कैसे करेंगे, स्टार्ट बटन में जाएंगे, एक्सेस लिखेंगे। आप देखो आपको यहीं पे ऑप्शन भी दे देगा जो जो रिसेंट में आपने काम करी इस एप्लीकेशन में वो दिख रहा है डेटाबेस, है ना। पर हमको नहीं करना है, ऐसे क्लिक करो और आपको बनाना है ब्लैंक डेटाबेस। ब्लैंक डेटाबेस बनाओगे डायरेक्टली लोकेशन है उसको सेव ना करके हमको जाना है ब्राउज में। ब्राउज में जाने के बाद आपको ऐसे ई ड्राइव में जाना है, देखो यहीं पे बन गया। यहाँ डेटाबेस टू बना लो, जो भी नाम देना है मीनिंगफुल देना है ना। आप कभी भी अपन अपना नाम से दे देते हैं, नाम से नहीं देना, नाम से क्या फर्क पड़ता बताओ। दो ना वहां पे किससे रिलेटेड आपने डेटाबेस बना, एक मीनिंगफुल नाम दो ताकि सर्च करने में क्या हो, प्रॉब्लम ना हो। राम से मोहन से सर्च करोगे नहीं, तो आप मीनिंगफुल देना कभी भी। ओके कर दिए। A double C D B, इसका एक्सटेंशन क्या है, A double C D B. M S Word का था डॉट डी ओ सी एक्स, ठीक है, पांच कैरेक्टर का आ गया, इसका ध्यान देना। ये क्लिक करें, डेटाबेस बन गया हमारा। अब क्रिएट में जाएंगे, देखो यहाँ से क्या क्लिक करेंगे, टेबल डिजाइन, जो बना बनाया है उसको क्या करेंगे, राइट क्लिक करके बना बनाया है उसको हटा दो, टेबल डिजाइन में क्लिक करें, यहाँ फील्ड का नाम देंगे, यहाँ डेटा टाइप देंगे और यहाँ पर राइट क्लिक करके क्या करेंगे, प्राइमरी की, और उसके बाद राइट क्लिक करके क्या करेंगे, सेव। और सेव करने के बाद जो डेटाबेस स्टूडेंट वाला बन गया था टेबल, उसको डबल क्लिक करके एंट्री करेंगे, ठीक है। और एंट्री करने के बाद बार बार आप ऐसे सेव करते रहना, नहीं भी करोगे सेव हो जाता, पर आदत में रहना चाहिए, ठीक है। अच्छा, पुराना डेटाबेस कैसे ओपन करोगे, ओपन में जाओगे और यहाँ रिसेंट में दिख रहा तो ठीक है। अभी हमने क्या बनाया बता जा रहा, इसके पहले बना डेटाबेस वन, फिर प्रैक्टिस डीबी अभी अभी काम करे, फिर अभी जस्ट हमने जो काम करे हैं वो डेटाबेस टू। नहीं दिख रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, दिस पीसी में जाओ, ब्राउज कर लो चाहे तो, और आपको लोकेशन ई ड्राइव दिख रही, देखो प्रैक्टिस डीबी, और ओपन कर लो। ओपन करेंगे तो इनेबल कर लेना, जरूरत पड़ती तो वही पीली पट्टी जो आती है। और देखो आपको एक टेबल दिखेगा जो आपने बना चुके हैं, देखो दिख रहा है, इसी में आप आगे काम कर सकते हैं। चाहे तो आप क्रिएट में जाकर फिर से एक नया टेबल बना सकते हैं। यानी कि एक डेटाबेस होता है, डेटाबेस के अंदर मल्टीपल टेबल हो सकते हैं, मल्टीपल क्वेरीज हो सकती है, फॉर्म और रिपोर्ट। समझ गए? चलो इतना काम करना है आपको।